नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नए शानदार वीडियो में। फाइनली जो है Railway Recruitment Board के द्वारा जो है फाइनल नोटिफिकेशन जो है जारी कर दिया गया है। Assistant Loco Pilot ALP की जो वैकेंसी निकाली गई है, कल मैंने आप लोगों को जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन के माध्यम से जानकारी को साझा किया था, सभी चीज़ों को मैंने डिस्कस किया था। अब हम इस वीडियो में जो है सभी इंफॉर्मेशन को समझेंगे, यानी कि जो है पूरा नोटिफिकेशन देख सकते हैं आ चुका है और जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट को मैंने जो है फ्रेंड्स हाईलाइट करके रखा हुआ है ताकि मैं आप लोग को जो है सभी चीज़ों को अच्छे से समझा सकूं और कोई भी चीज़ मिस ना हो सके। सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, कितने फेज में एग्जाम होगा, कौन से फेज का जो है आपका मेरिट लिस्ट में शामिल होने वाला है, कौन से फेज का एग्जाम का मार्क्स, सभी चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। 20 तारीख से इसका आवेदन भी स्टार्ट होगा और एलिजिबिलिटी को लेकर बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन है, तो उसको भी हम यहाँ पे दूर करने वाले हैं कि एक्चुअल में कौन लोग फॉर्म को अप्लाई करेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, Railway Recruitment Board के द्वारा जो है ये नोटिस शेयर कर दिया गया है। यहाँ देख सकते हैं detail centralise employment notice CEN zero one slash दो हज़ार चौबीस, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर आपका यहाँ पे होने वाला है। Assistant Loco Pilot यानी फ्रेंड्स आप जो है इस प्रकार से देख सकते हैं आपका ये जॉब का जो है प्रोफाइल है, यानी आप जो है ट्रेन में लोको पायलट का काम करेंगे, आप जो है ट्रेन को चलाएंगे। तो ये आपका जो है पद का नाम है Assistant Loco Pilot, यानी ALP का आपका पद यहाँ पे रहने वाला है। सबको पता है इंपॉर्टेंट डेट 20 जनवरी से आवेदन स्टार्ट होगा, 19 फरवरी तक फॉर्म को अप्लाई करेंगे और आपका मॉडिफिकेशन भी चलेगा 20 फरवरी से लेकर 29 फरवरी तक। अगर आपने फॉर्म भरने में कोई भी गलती कर दिया है तो आप उसे मॉडिफाई भी यहाँ पे करने वाले हैं, जो कि यहाँ पे शानदार मौका आपको मिलेगा मॉडिफाई करने के लिए। अब यहाँ पे देखेंगे तो नंबर ऑफ पदों की संख्या जो छप्पन सौ छियानवे, जो कि बहुत ही कम है और मेरे हिसाब से इतनी वैकेंसी क्यों दिया सरकार, इतनी वैकेंसी बहुत ही कम है, मेरे हिसाब से बहुत ही कम है और आप लोग सोच सकते हैं कि क्या है। अब 1830 वर्ष की उम्र सीमा है, लेवल आपका देख सकते हैं 2 की सैलरी मिलेगी और जोन वाइज वैकेंसी अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। एनेक्सर बी में दिया हुआ है कि किस जोन में कितनी वैकेंसी है, सबसे ज़्यादा जो है किस जोन में वैकेंसी है उसके ऊपर भी हम यहाँ पे आएंगे और आप जो है सेफ स्कोर कहाँ पे अच्छा कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म भरे जाएंगे और यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका जो क्वालिफिकेशन है, जो भी आप जो है फुलफिल कर रहे हैं, वो आपका जो है जो आपका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का उस दिन या उससे पहले होना चाहिए, क्लोजिंग डेट से उस दिन या उसके पहले तक कंप्लीट होना चाहिए। जो भी कैंडिडेट्स अगर किसी का Result वेटिंग में है और वो अगर जो है अभी उसका एग्जाम हुआ है, सिर्फ अभी वेटिंग चल रहा है कि आजकल में आ जाएगा, तो वो यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकता। और यहाँ लिखा हुआ है कि candidates can apply to only one RRB, किसी एक ही आरआरबी को आपको चूज करके फॉर्म को अप्लाई करना है। आप मल्टीपल आरआरबी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप मल्टीपल अप्लाई कर देंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो फॉर्म भरने से पहले आपको ना आरआरबी वाइज वैकेंसी को देखना होगा। मैं आपको नीचे लेके आता हूं डायरेक्टली, और यहाँ पे आपको किस आरआरबी में आपको फॉर्म को भरना होगा उस हिसाब से आप जो है चॉइस करके फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे अहमदाबाद में दो सौ अड़तीस पद है डब्ल्यू आर, ये जोन हो गया। इसके वजह से अजमेर में एन डब्ल्यू आर दो सौ अट्ठाईस पद है। बेंगलुरु एस डब्ल्यू आर ये देख सकते हैं चार सौ तिहत्तर, भुवनेश्वर में देख सकते हैं दो सौ अस्सी और बिलासपुर में सबसे ज़्यादा पद हैं जो कि एस ई सी आर दो कि ग्यारह सौ बानवे पद हैं और सेंट्रल रीजन में आपका देख सकते हैं एक सौ चौबीस है। ये जो है एमपी की तरफ पड़ता है। चेन्नई में देखेंगे तो एक सौ अड़तालीस पद है इस बार, चंडीगढ़ में छाछठ पद है। इस तरह से आप जो है जोन वाइज जो है वैकेंसी को देख सकते हैं। ई आर में देखेंगे तो दो सौ चौवन पद है, एस ई आर में जो है नाइन्टी वन है। तो इस तरह से मुंबई में आप देखेंगे तो इस बार बहुत कम है, मुंबई में चार सौ ग्यारह पद हैं, वो भी सी आर में मुंबई जो आता है उसमें। मुजफ्फरपुर में देखेंगे यहाँ पे अड़तीस है और पटना बिहार में देख सकते हैं अड़तीस है। तो ये जोन वाइज वैकेंसी है। प्रयागराज में देखेंगे तो पैंतालीस ही पद इस बार यहाँ पे देखने को मिलेगा, सॉरी दो सौ इकतालीस और पैंतालीस यहाँ पे। रांची में एक सौ तिरपन है। इस तरह से आप देख सकते हैं तिरुवनंतपुरम में आपका सत्तर पोस्ट। इस तरह से जो है छप्पन सौ छियानवे पदों पे जोन वाइज वैकेंसी को इन्होंने दिखा दिया है। तो फॉर्म भरने से पहले आपको पहले जो है आरआरबी चूज करना होगा कि कौन से आरआरबी के लिए आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे, तो ये आप जरूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है ना। अब हम समझते हैं कि क्वालिफिकेशन आपका क्या चाहिए। बहुत लोगों को ये कंफ्यूजन है क्वालिफिकेशन को लेकर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन के बारे में दिया गया है, हम चीज़ों को समझाएंगे, साथ साथ लिखते भी चलेंगे ताकि आपका सारा चीज़ क्लियर हो सके। देखिए मैट्रिक के साथ साथ अगर आप जो है आईटीआई किए हुए हैं, आईटीआई देखेंगे तो किस किस ट्रेड में, तो यहाँ ट्रेड का नाम दिया, फीटर में, इलेक्ट्रीशियन में, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक में, मिल राइटर में, मेंटेनेंस मैकेनिक में और मैकेनिक रेडियो एंड टीवी में, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में, मैकेनिक मोटर व्हीकल में, wireman, tractor mechanic, armature and coil winder के जो ट्रेड होते हैं, mechanic diesel, heat engine, turner, machinist और refrigeration and air conditioning mechanic. तो इसमें से किसी भी ट्रेड से अगर आप दसवीं के साथ साथ आईटीआई पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। दूसरा है, अगर आप दसवीं के साथ साथ अप्रेंटिसशिप किए हुए हैं, देख रहे हैं ना यहाँ पे एक्ट अप्रेंटिसशिप किए हुए हैं, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दूसरा क्वालिफिकेशन है। अब इसमें से किसी भी ट्रेड से किए हैं तो ही कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है मैट्रिक के साथ साथ आप जो है अप्रेंटिसशिप किए हुए हैं in the mention above trade में, मतलब ये जो ऊपर का ट्रेड है ना, इसमें से अगर आप किसी भी ट्रेड से आईटीआई नहीं करके बल्कि दसवीं के साथ साथ अप्रेंटिसशिप किए हुए हैं, मतलब किसी भी कंपनी के साथ आप जो ट्रेनिंग होता है ना वन ईयर का, उसको अप्रेंटिसशिप बोलते हैं। बहुत सारी अप्रेंटिसशिप का वीडियो मैं बनाते रहता हूँ, आप इस चैनल के साथ जुड़े होंगे तो आपको याद होगा, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। तीसरा क्वालिफिकेशन, ये पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा यहाँ पे देखिए तो मैट्रिक के साथ साथ यानी दसवीं के साथ साथ आप जो है थ्री इयर्स का जो डिप्लोमा होता है ना, डिप्लोमा यहाँ देख सकते हैं, तो आप किए हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है मैट्रिकुलेशन के साथ साथ थ्री इयर्स का डिप्लोमा आपने मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल या इंजीनियरिंग, इसमें से किसी भी ट्रेड से आप जो तीन साल का डिप्लोमा कर रखे हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चौथा यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो इंजीनियरिंग कर रखा हुआ है डिसिप्लिन में, वो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ देखिए degree in the engineering discipline as above, मतलब जो एबव में यहाँ लिखा हुआ है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चार क्वालिफिकेशन है। यहाँ मैं लिख देता हूँ डिग्री इन इंजीनियरिंग, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो चारों में से कोई भी क्वालिफिकेशन आप फुलफिल करते हैं तो आप जो है डन है, मतलब आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आपका क्वालिफिकेशन समझ में आ गया। इसके अलावा बाकी कोई भी कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकता है। तो क्वालिफिकेशन आप समझ गए। अब हम समझते हैं अपर एज में किसको कितना छूट यहाँ पे मिलने वाला है। एज लिमिट के बारे में हम समझते हैं ताकि आपको जो है और भी क्लियर हो सके कि आपको कोई भी दिक्कत ना हो फॉर्म भरने में। थोड़ा सा और हम जानकारी यहाँ पे समझते हैं जो हमने यहाँ पे हाईलाइट करके रखा हुआ है ताकि हम जो है कोई चीज़ों को मिस ना कर सकें। यहाँ देखिए जो वैकेंसी है ना, उसके वैकेंसी का जो है पंद्रह टाइम्स यानी पंद्रह गुना जो है सेकेंड जो एग्जाम होगा सी बी टी टू, उसके लिए यहाँ पे जो है कॉल लेटर जाएगा। यानी वैकेंसी आप देख रहे हैं ना बहुत कम है, पाँच हज़ार छः सौ छियानवे। तो इसके पाँच गुना सॉरी पंद्रह गुना कैंडिडेट्स को जो है ये लोग क्या करेंगे, सेकेंड फेज के लिए मेरिट लिस्ट तैयार करेंगे। इसके बाद से यहाँ देखेंगे तो एज लिमिट जो है अठारह से तीस वर्ष रखा गया है। अब यहाँ पे एज रिलैक्सेशन जो है पाँच दशमलव एक वाले जो आपका पैराग्राफ है वहाँ पे आपको बोला गया कि एज में किसको कितना छूट मिलेगा, हम आगे डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो है निगेटिव मार्किंग भी बोला गया है, तो वन बाई थर्ड का जो है निगेटिव मार्किंग रहेगा सी बी टी वन में भी और सी बी टी टू में भी, दोनों में भी आपका जो है यहाँ पे निगेटिव मार्किंग रहेगा। लेकिन जो तीसरा एग्जाम होता है C BAT, computer based aptitude test होता है, उसमें आपका जो है निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। तो ये आपका रहने वाला है, आप यहाँ पे जरूर चेक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो बोला गया कि signature must be in running hand writing and not block या कैपिटल लेटर। तो बहुत सारे क्या करते हैं लोग कैपिटल लेटर में सिग्नेचर मार देते हैं, तो कैपिटल लेटर में और ब्लॉक लेटर में आपको सिग्नेचर नहीं करना है। बहुत से लोग गलती करते हैं, मैंने सोचा आप लोग को बता दूं। अब यहाँ पे देखिए बोला गया कि सिलेक्टेड कैंडिडेट जो है एएलपी के लिए स्टार्टिंग में आपको ट्रेनिंग होगा और उस ट्रेनिंग पीरियड में आपको स्टाइपेंड मिलेगा, देख सकते हैं ड्यूरिंग ट्रेनिंग पीरियड। पोस्टिंग बोला गया है तो पोस्टिंग आपको जो है Railway में जहां भी आपको स्टार्टिंग में होगी तो पाँच से दस साल तक जो है आपको वहीं पे सर्विस करना पड़ता है। अब यहाँ पे देखेंगे फ्री ट्रेवल फैसिलिटी भी आपको यहाँ पे मिलेगा। तो जो भी कैंडिडेट्स एस सी एस टी से फॉर्म भरेंगे उनको जो है सभी एग्जाम के लिए फ्री ट्रेवल फैसिलिटी दी, दी जाती है। अगर वो पहला फेज का एग्जाम देने जाएगा तो उनको जो है स्लीपर क्लास का जो है उनको पास मिल जाएगा।
और दूसरे एग्जाम के लिए भी, तीसरे एग्जाम के लिए, मेडिकल के लिए भी, मतलब सभी के लिए एस सी एस टी को जो है ना ट्रेवल पास मिल जाता है। उनको जो है कोई जो है ट्रेवलिंग का चार्ज नहीं लगता है। जैसे अगर मान लीजिए आप पटना में है और आपका मुंबई दे दिया एग्जाम, तो आपको फ्री में ट्रेवल पास मिल जाएगा Railway के द्वारा, आप जाइए एग्जाम देकर आइए। लेकिन किनको, सिर्फ और सिर्फ एस सी एस टी को। इसके बाद यहाँ पे बोला गया कि आरआरबी जो है रिजर्व करता है अपने राइट्स को कभी भी वैकेंसी में चेंज करने के लिए, मॉडिफाई करने के लिए, ऐड करने के लिए, डिलीट करने के लिए। तो वैकेंसी बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है, रद्द भी हो सकती है, तो इतना आपको ध्यान रखना है। इसकी बस यहाँ पे जो है ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म को भरना है। आप लास्ट डेट का वेट नहीं करेंगे, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फॉर्म को भर लेंगे। अगर फॉर्म भरने में किसी प्रकार की टेक्निकल इशू आती है तो आप 10 बजे सुबह से लेकर शाम 5 बजे तक ये हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और इनसे बातें कर सकते हैं। ये हेल्पलाइन नंबर है जो शेयर किया गया। इसके अलावा इनका जो है यहाँ पे ईमेल आईडी भी यहाँ पे दिया गया है, तो आप ईमेल आईडी के थ्रू भी इनसे संपर्क कर सकते हैं। वैकेंसीज के बारे में बोला गया कि वैकेंसी इंक्रीज और डिक्रीज भी हो सकता है रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। इसके बाद से यहाँ पे फिजिकली आप फिट होने चाहिए, जो कि आपका आई का जो विजन है यहाँ पे देखिए बताया गया बिना ग्लास का। इसके अलावा आपको जो ये सब जो है टेस्ट पास करने चाहिए। जो जब आपका मेडिकल होगा ना, मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन, उसमें आपको जो ये सारे टेस्ट करे जाएंगे आपके आँख का, तो आप जो है फिट होने चाहिए। नेशनलिटी की बात करें तो इंडियन सिटीजन और citizen of Nepal, citizen of Bhutan के लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई रिफ्यूजी है, तिब्बतियन है और इतना के पहले वो आया हुआ है इंडिया, तो भी फॉर्म को भर सकता है। अब बात आती है एज लिमिट। देखिए एज लिमिट आपको समझना होगा, एक सात दो हज़ार चौबीस को आपका एज काउंट किया जा रहा है। अठारह से तीस वर्ष की उम्र सीमा रखी गई है, जिसमें आप देखेंगे तो एस सी एस टी को पाँच साल का अपर एज में छूट मिल जाएगा, यानी आपकी उम्र जो है अठारह से पैंतीस वर्ष है, तो अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो अठारह से पैंतीस वर्ष की आपकी उम्र सीमा है, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आप ओबीसी नॉन क्रिमिनल है तो अठारह से आपका जो उम्र सीमा हो जाएगा तैंतीस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इनको जो है तीन साल का छूट मिलता है। इसी तरह से और भी कैंडिडेट्स को यहाँ पे देखेंगे, एक्स सर्विसमैन को आपको छूट मिल रहा है। इसके अलावा ग्रुप सी या ग्रुप डी के Railway स्टाफ हैं तो उसको भी आपको यहाँ पे अपर एज में छूट मिलेगा अलग अलग कैटेगरी वाइज। इसके अलावा जो वर्किंग है इस तरह के कैंडिडेट्स, तो उनको भी यहाँ पे पाँच साल का छूट मिल रहा है। इसके अलावा अगर कोई महिला है और उनको जो है यहाँ पे विडो है, डिवोर्स है, जुडिशली सेपरेटेड है, तो उनको भी यहाँ पे अपर एज में जो है देख सकते हैं छूट मिल रहा है, जनरल को, ओबीसी को, एससी एसटी को। इसके अलावा कोई जो है अप्रेंटिसशिप किया हुआ है तो पच्चीस साल के पहले, तो उनको भी यहाँ पे अपर एज में छूट यहाँ पे मिल रहा है। तो देख रहे हैं ना, शानदार अपर एज में छूट आपको मिल रहा है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल है फॉर्म भरने के लिए। आप अठारह से तीस वर्ष मत देखिएगा, पहला अपना कैटेगरी के अकॉर्डिंग अपर एज को जरूर चेक कर लीजिएगा। अगर आपकी तीस वर्ष से उम्र ज़्यादा हो चुकी है तो आप उम्र में छूट ले सकते हैं।
अब यहाँ पे देखिए अठारह से तीस वर्ष का जो उम्र सीमा है, डेट ऑफ बर्थ का जो है रेंज दिया गया है। जैसे यहाँ देखेंगे अपर एज लिमिट यहाँ देखेंगे तो अगर जनरल ईडब्ल्यू से है दो सात उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर एक सात दो हज़ार छः के बीच आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। ये किन के लिए है? जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए है। ओबीसी एनसीएल के लिए बोला गया दो सात उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर एक सात दो हज़ार छः के लिए आपका डेट ऑफ बर्थ है, इसके बीच है उस दिन भी है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एस सी एस टी का डेट ऑफ बर्थ का आप देखेंगे लिमिट तो दो सात उन्नीस सौ नवासी से लेकर एक सात दो हज़ार छः के बीच आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप खुद से उम्र की, उम्र की गणना करना चाहते हैं तो एज कैलकुलेटर की वेबसाइट पे जाके जो है आप गणना कर लीजिए। आपको जो डेट, अ, मांगेगा वो एक सात दो हज़ार चौबीस रखना है और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो लिखना है। अब आपको देखना है कि आप किस डेट ऑफ बर्थ के रेंज में आ रहे हैं। अब यहाँ पे देखेंगे तो एप्लीकेशन फ़ी आपका जो है फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेगा जो भी जनरल कैंडिडेट्स हैं और इसके अलावा आपका ई डब्ल्यू एस है या ओ बी सी कैंडिडेट्स हैं। अब फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेगा इनको, लेकिन बाद में आपका चार सौ रुपये रिफंड भी हो जाएगा जब आप पहले स्टेज का एग्जाम कंप्लीट कर लेंगे तो। अब यहाँ पे देखेंगे तो एस सी एस टी को जो है ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देना होगा, लेकिन वहीं पे एस सी एस टी और फीमेल को, ट्रांसजेंडर को और ई बी सी कैंडिडेट्स को और माइनॉरिटीज कैंडिडेट्स को है यहाँ पे जो है ढाई सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी देना होगा फॉर्म भरते समय। लेकिन ये पूरा का पूरा पैसा रिफंड हो जाएगा जब वो पहला स्टेज का कंप्लीट करेंगे एग्जाम को। तो सी बी टी वन देते ही आपका पैसा रिफंड हो जाएगा। फॉर्म भरते समय आपको जो है अकाउंट नंबर मांगा जाएगा, आपका जो है नाम मांगा जाएगा, तो आप जरूर मेंशन कर दीजिएगा। यहाँ लिखा हुआ है candidates who attend C B T one will get a refund of their examination fee as a mention above. तो जो पहला एग्जाम जो है देगा उनका जो है फी यहाँ पे माफ़ हो जाएगा, बाकी अगर नहीं देते हैं तो आपका फी माफ़ नहीं होगा, समझ रहे हैं ना। तो जनरल ओबीसी को चार सौ रुपये फी रिफंड हो जाएगा बाद में जब पहला स्टेज का एग्जाम दे देंगे, और बाकी एस सी को पूरा का पूरा फी यहाँ पे माफ़ हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको मॉनिटरी के बारे में बताया गया है और यहाँ पे जो है फी आप एक बार पेड कर देंगे वो आपको रिफंड नहीं होगा, ये यहाँ पे बताई गई है। ऑनलाइन मोड में ही आपको फी जमा करना, UPI, credit card, debit card, net banking, ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ईबीसी कैंडिडेट्स वो क्लेम करेगा इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास जिनकी फैमिली इनकम लेस देन फिफ्टी थाउजेंड है। अगर कोई कैंडिडेट जो है आ, ऐसा है जिनकी फैमिली इनकम पचास हज़ार से कम है, सालाना एनुअली लिखा हुआ है, देख रहे हैं ना, तो वो जो है ईबीसी कैंडिडेट्स जो है क्लेम कर सकता है। इसके लिए अपना जो है रेवेन्यू ऑफिसर के थ्रू जो है तहसीलदार लेवल तक या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लेवल तक जो है आपको सर्टिफिकेट यहाँ पे देना होगा। अब यहाँ पे आपको जो है और भी बहुत सारी जानकारी दी हुई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो भी कैंडिडेट्स रिजर्वेशन क्लेम करना चाहते हैं ईडब्ल्यूएस का, एससी एसटी का या ओबीसी का, तो वो अपना जो है सर्टिफिकेट जरूर बनवा लेंगे फॉर्म भरने से पहले। फॉर्म भरने से पहले उनका जो सर्टिफिकेट उनके हाथ में होना चाहिए। अब यहाँ देखिए लिखा हुआ है सारा चीज़, आप एक बार पढ़ेंगे तो समझ में आ गया, मैं यहाँ पे इसीलिए बता दिया हूँ। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये भी आपका दिया गया है कि कम्युनिटी या कैटेगरी स्टेटस जो है आपका क्लोजिंग डेट से पहले आपका होना चाहिए, समझ रहे हैं ना, तो ये भी आप जरूर एक बार पढ़ लेंगे। अब यहाँ पे और भी बहुत सारी जानकारी दी, देखिए यहाँ पे अब आती है सिलेक्शन प्रोसेस। तो फ्रेंड्स आप ओवरऑल जानकारी समझ गए।
अब समझते हैं सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या होने वाला है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है, पहला स्टेज में आपका एग्जाम होगा रिटन एग्जाम जो सीबीटी वन कहलाएगा। दूसरा एग्जाम होगा सीबीटी टू कहलाएगा। ये दोनों रिटन एग्जाम होंगे लेकिन ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। तीसरा एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट जिसको हम सीबेट बोलेंगे। इसकी वजह से डीबी होगा, फिर मेडिकल होगा। तो ये आपका जो है फेज रहने वाला है। अब इसमें आप देखेंगे तो पहला जो स्टेज का एग्जाम होगा ये आपका स्क्रीनिंग एग्जाम है। यहाँ पे देखेंगे तो आपका जो है बोला गया है कि the marks of CBT one shall not be counted while preparing the final panel. मतलब जो आपका फाइनल पैनल बनेगा उसमें जो है सीबीटी वन का जो है मार्क्स जो है नहीं काउंट करे जाएंगे। ये चीज़ यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है। अब सीबीटी वन में आपका क्या क्या होता है, तो एक घंटे का एग्जाम होता है जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन पचहत्तर रहते हैं, पचहत्तर मार्क्स के आपके क्वेश्चंस रहते हैं। निगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड का होगा जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। नॉर्मलाइजेशन मार्क्स यहाँ पे यूज करे जाएंगे और यहाँ पे मिनिमम पास परसेंटेज दिया गया जो कि मेरे हिसाब से ये आप मत काउंट करिएगा, इसको बिल्कुल आप देखिएगा ही मत, ठीक है ना, क्योंकि इसमें आपको अच्छा खासा स्कोर करना पड़ेगा तभी जाके आपका जो यहाँ पे सिलेक्शन हो पाएगा। क्योंकि आप देख रहे हैं ना कंपटीशन बहुत तगड़ा होने वाला है, बहुत तगड़ा। अब यहाँ पे देखिए फॉलोइंग Syllabus आपका रहेगा। मैथमेटिक्स में आपको क्या क्या पढ़ने हैं यहाँ पे आप जो है चेक कर सकते हैं, सारा चीज़ यहाँ पे Syllabus दे दिया गया। मेंटल एबिलिटी में आपको क्या क्या पढ़ना है ये भी आप यहाँ पे चेक करेंगे। जनरल साइंस में आपको क्या क्या पढ़ना है ये भी दिया गया। जनरल अवेयरनेस में आपको क्या क्या पढ़ना है ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगला जो होता है सेकेंड स्टेज सीबीटी। अब जब आप पहला स्टेज क्वालिफाई कर जाते हैं जिसमें आ, आपका जो है मेरिट लिस्ट बनता है और वैकेंसी के पंद्रह गुना आपका जो है सेकेंड के लिए मेरिट लिस्ट तैयार होता है। अब पंद्रह गुना कैंडिडेट्स जब सीबीटी टू में जाते हैं तो उनका जो यहाँ पे सिलेक्शन रहता है, Syllabus और एग्जाम पैटर्न, वो देखिए क्या रहता है। यहाँ पहला ऑप्शन पढ़ेंगे तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है the final panel of ALP will be prepared only on the basis of marks and merit of candidates in CBT and CBET. मतलब क्या है, सीबीटी टू और सीबेट का जो एग्जाम होगा वो जो है आपके फाइनल पैनल में जो है आपका जो है जो मेरिट बनेगा उसमें आपका ये दोनों काउंट करे जाएंगे, सीबेट और सीबीटी टू। अब देखेंगे तो सीबीटी टू आपका एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। सीबीटी का मतलब क्या होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो इसमें पार्ट ए होगा और पार्ट बी होगा। तो ध्यान दीजिएगा पार्ट ए वाला ही सिर्फ आपका जो है यहाँ पे मेरिट में मार्क्स जुटने वाला है, पार्ट बी का जो है मेरिट में मार्क्स नहीं जुटेगा, ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। अब पार्ट ए में देखेंगे तो आपका दो घंटे तीस मिनट का यहाँ पे जो है आपका एग्जाम होगा, जिसमें नब्बे मिनट का जो है सौ क्वेश्चन आपको सॉल्व करने नब्बे मिनट में पार्ट ए से रहेंगे। पार्ट बी में आपका जो है साठ मिनट का क्वेश्चन होगा, पचहत्तर क्वेश्चन, साठ मिनट यानी एक घंटा पचहत्तर क्वेश्चन सॉल्व करने, नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटा सौ क्वेश्चन सॉल्व करने, और दोनों में वन बाई थर्ड का निगेटिव मार्किंग भी है। यहां देखेंगे पढ़ेंगे नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे यूज होने वाला है।
अब यहाँ लिखा है पार्ट ए का मिनिमम जो है परसेंटेज क्या चाहिए, तो आप इस पर ध्यान में दीजिए, अच्छा स्कोर करना है आपको, ये आपको सिर्फ और सिर्फ ये पासिंग मार्क्स है, ठीक है ना। अब यहाँ लेकिन मेरिट इससे कंप्लीट नहीं होगा आपका, मेरिट ये सिर्फ पासिंग है, मेरिट के लिए अच्छा स्कोर करना पड़ेगा। अब यहाँ पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा बहुत सारी चीज़ें। देखिए यहाँ लिखा हुआ है only the marks of score in part A shall be counted for short listing of candidates for further stage. मतलब क्या कि पार्ट ए का जो मार्क्स है वही आपका काउंट करे जाएगा, यानी सीबीटी टू में दो पार्ट में एग्जाम होगा, पार्ट ए और पार्ट बी। तो पार्ट ए का जो एग्जाम होगा वही आपका जो है मेरिट में काउंट करे जाएंगे, ध्यान रहे। और यहाँ पे लिखा हुआ है process provided candidates respective community is level, अच्छा ठीक है ये लिख दिया है। अब पार्ट ए का जो Syllabus है वो क्या रहेगा, तो mathematics, general intelligence and reasoning, basic science and engineering. अब आता है पार्ट बी, तो पार्ट बी सिर्फ यहाँ देखेंगे तो ये जो है क्वालिफाइंग इन नेचर है, लिखा हुआ है part B is only a qualifying test in nature and shall have question from the various trade syllabi as a prescribe. मतलब क्या कि आपका जो पार्ट बी होगा, जिस ट्रेड में आप फॉर्म भरेंगे उस ट्रेड से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे और ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, यानी पार्ट बी का जो है पासिंग मार्क्स ही सिर्फ चाहिए, यानी 35% अगर आप ला देंगे किसी भी कैटेगरी से आप आते हो पार्ट बी में तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे और इसका मार्क्स आपको जो है फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ता है। फाइनल मेरिट में कौन सा मार्क्स जुटेगा, तो फ्रेंड्स देखिए सीबीटी का जो है पार्ट ए और जो सीबेट होगा आपका इसका, इसी बेस पे आपका जो है यहाँ पे ये सीबीटी टू का मैं बोल रहा हूँ, सीबीटी टू का पार्ट ए और जो सीबेट आपका एग्जाम होगा उसका, इन्हीं दोनों का जो है मार्क्स के बेस पे आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पे तैयार होने वाला है। तो आप इस चीज़ को विशेष फोकस करिएगा। और पार्ट बी इसका जो है सीबीटी टू का पार्ट बी जो है सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होने वाला है। अब यहाँ पे पार्ट बी का जो है सीबीटी टू का जो पार्ट बी है उसका जो है क्या रहेगा, यहाँ पे देखेंगे ग्रुपिंग ऑफ ट्रेड टेस्ट या सब्जेक्ट। तो यहाँ पे दे दिया गया कि electrical engineering and combination of various stream से आवेदन देना चाहते हैं तो इसका जो ट्रेड और सब्जेक्ट होगा वो क्या रहेगा, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में आपका जो है क्या सब्जेक्ट Syllabus रहेंगे यहाँ पे दे दिया गया है, तो इसको आप विशेष ध्यान देंगे। अब बात आती है सीबेट, तो सीबेट के लिए फ्रेंड्स हम एक अलग से वीडियो लेकर आएंगे, अगर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि सीबेट की ज़्यादा जानकारी के लिए आप जो है Indian Railway की इस वेबसाइट पे जाके जो है वर्टिकल्स में traffic and psychology, psychology candidates corner पे जाके जो है आप इसका Syllabus को डाउनलोड करेंगे। इन्होंने जो है एक वेबसाइट का भी लिंक दे दिया है, इसके थ्रू जो है आप इसे डाउनलोड करके उसमें आप पढ़ सकते हैं कि इसमें किस प्रकार से क्या होता है। और ये भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ही होता है, ये भी कंप्यूटर पे ही आपको एग्जाम देना होता है। अब यहाँ देखेंगे तो the merit list will prepare only from the amongst candidates qualifying in the CBET. 70% weightage will be given for marks obtained in part A of CBT two.
and thirty percent weightage for score obtained in the CBAT. तो ये जानकारी यहाँ पे शेयर किया गया है, आप एक बार पढ़ेंगे। अब बात आती है कि आपको जो है कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है फॉर्म भरते समय। तो देखिए एस सी एस टी से आप रहेंगे तो आपको जो है अपना एस सी एस टी का सर्टिफिकेट यहाँ पे अटैच करना होगा। दूसरा, आप यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करेंगे जो कि 30 से 70 के बी के बीच होना चाहिए। आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है, व्हाइट बैकग्राउंड यहाँ पे बोला गया फोटोग्राफ जो 30 से 70 के बी के बीच होना चाहिए, और यहाँ पे बिना कोई ग्लास और बिना कोई कैप वगैरह पहने, और पीडीएफ फॉर्मेट में आपको जो है एस सी एस टी का सर्टिफिकेट अटैच करना है। बाकी किसी को सर्टिफिकेट वगैरह कुछ भी अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है। तो कल एक प्रॉपर वीडियो हम लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है, जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा हम एक अलग से वीडियो लेकर आ जाएंगे। तो आई होप फ्रेंड्स आपको इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी समझ में आया होगा। मैंने जो है बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग को अपने तरफ से समझाने की कोशिश किया हुआ है। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थोड़ी सी यहाँ पे आप लोग नाराज होंगे कि वैकेंसी कम है, लेकिन हाँ हो सकता है कि वैकेंसी जो है बढ़ाया भी जा सकता है, तो वैकेंसी इंक्रीज भी हो सकती है। फॉर्म भरिए आप लोग, आगे देखा जाएगा, ठीक है ना। तो आशा करता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। वीडियो अच्छा लगी हो तो आप लाइक करिए और इसी तरह का अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल के साथ हमेशा जुड़े रहिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने टेलीग्राम का और अपने व्हाट्सएप ग्रुप का भी दे दिया है, व्हाट्सएप और टेलीग्राम से भी आप जुड़ सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।